Hello everyone, welcome to sunitasrecipe. मैं हूं सुनीता। आज मैंने बनाया है orange oil नेचुरल तरीके से घर पर। इसी orange oil को अगर मार्केट से लेते हैं तो काफ़ी महंगे पड़ते हैं, एकदम सस्ते में बन जाएगा। नेचुरल तरीके से बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है, इसके कई फ़ायदे होते हैं। ये एक Essential Oil है, इसे कुकिंग में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसकी एरोमा जो होती है हमारे मन को बहुत ही सुकून देता है। फेस पर हम अप्लाई करें रेगुलर तो हमारे एक्ने, डार्क स्पॉट और फाइन लाइन रिमूव हो जाते हैं और इससे हमारे स्किन में काफ़ी ग्लो आता है और स्किन हेल्दी बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को, और वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर से लाइक कर दें। तो यहाँ पर मैंने दो ऑरेंज लिया है, इसी से हम ऑयल बनाने वाले हैं। ऑरेंज बिल्कुल फ्रेश होने चाहिए। और सबसे पहले जब हम स्किन के लिए कुछ बना रहे हैं तो जो भी प्रोडक्ट हो उसे बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, धूल मिट्टी पेस्टिसाइड से। तो अच्छी तरह से वॉश करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसे वॉश करने का सबसे बेस्ट तरीका है कि पानी में आप नमक डाल दें, उसमें फिर ऑरेंज को 10 मिनट के लिए सोक कर दें। तो इससे जो होती है ना पेस्टिसाइड, धूल मिट्टी, वो सारी पानी में आ जाती है और जो स्किन होगा ऑरेंज का वो अच्छी तरह से क्लीन हो जाएगा। इसके बाद आप अच्छी तरह से इसे स्किन को रब कर लें, रब करके वॉश कर लें। उसके बाद फिर से फ्रेश वाटर से 2-3 बार वॉश कर लेना है और फिर हम इसे अच्छी तरह से पोंछ लेंगे। ऊपर से स्किन इसका ड्राई हो जाना चाहिए, इसमें बिल्कुल पानी नहीं रहना है। तो मैंने टिश्यू पेपर से अच्छी तरह से इसे सुखा लिया है। इसके छिलकों का ही ऑयल बनेगा, इसका जूस का कुछ भी नहीं होता है। जो ऊपर का ये जो छिलका है ना, जिसे जेस्ट कहा जाता है, उसे हमें निकालना है। तो इस तरह से जो बारीक वाले जो ग्रेटर होते हैं उस तरह से आप ऊपर ऊपर हल्का हल्का इसे ग्रेट करेंगे तो इसके छिलके निकल आएंगे। और इसके जो अंदर वाइट होता है वो नहीं आना चाहिए, सिर्फ इसके ऊपर का जो सिर्फ छिलका है ना प्योर, वही निकालना है हमें। और ये बहुत आसानी से हो जाता है। तो दोनों ऑरेंज के जो जेस्ट हैं हम निकाल लेंगे। तो अगर इसे हम मेज़र करते हैं तो बिल्कुल एक बड़ा चम्मच भरकर जेस्ट तैयार होता है। इतना जेस्ट हमें लेना है। और ये देखिए कितनी अच्छी तरह से हो गया। और ये ऑरेंज को जो छिलके जो हम फेंक देते हैं, आज हम इससे इतनी अच्छी चीज़ बनाने वाले हैं जो बहुत ही महंगे मिलते हैं मार्केट में। और वैसे भी ऑरेंज का जो छिलका होता है हमारे स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसके छिलकों को फेंकिए ना, सुखा कर इसे पीस लें। इसको उपटन के रूप में या फेस मास्क के रूप में इस्तेमाल करें, बहुत ही अच्छा रहेगा। अभी ये जो जेस्ट है बिल्कुल एक बड़ा चम्मच भरकर तैयार हुआ है। अब इसका हम ऑयल बनाएंगे। तो इसके लिए एक छोटा सा बर्तन ले लें और यहाँ मैं इस्तेमाल कर रही हूँ cold press virgin coconut oil. दो बड़े चम्मच लेना है। आपके पास कोकोनट ऑयल नहीं है तो आप वर्जिन ऑलिव ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आलमंड ऑयल भी ले सकते हैं।
वैसे यहाँ पर आलमंड ऑयल और कोकोनट ऑयल दोनों को मिलाकर लिया जा सकता है। तो दो चम्मच लेना है, जो भी आप ऑयल लें उसमें जेस्ट को डाल लेंगे, अच्छी तरह से मिला लेना है। अब इसे नेचुरल तरीके से पकाएंगे। तो क्या करना है, एक पैन ले लें, उसमें पानी रखकर उबाल लें और फिर हम इस ऑयल को रखेंगे और गैस को बंद कर देंगे। ये जो गर्माहट है ना पानी की, इसी में ये हमारा जो ऑरेंज जेस्ट है इन्फ्यूज़ होगा ऑयल में। धीरे धीरे पकाना नहीं है आपको। अगर एक बार में अच्छी तरह से इन्फ्यूज़ नहीं होता है तो पानी को दोबारा आप गर्म करके फिर गैस बंद करके छोड़ दें। नेचुरल तरीके से बिल्कुल इन्फ्यूज़ होने दें। बिल्कुल जब ठंडा हो जाएगा तो तीन से चार घंटे लगते हैं इसको बिल्कुल प्रॉपर ठंडा होने में। और उसके बाद आप कोई भी एकदम क्लीन कॉटन का कपड़ा लें, बारीक वाला, और उसके बाद इस ऑयल को हम किसी भी छोटे से कांच के जार में निकाल लेंगे। ये बिल्कुल प्योर Orange Essential Oil तैयार हो गया है। इसे हमने कुक नहीं किया है, बस एक गर्म पानी में रख कर गर्माहट दी है, जिससे ये पूरा इन्फ्यूज़ हो गया है। जो भी ऑरेंज के वैल्यूज़ हैं वो ऑयल में आ गए हैं। और इस तरह से हम पतले कपड़े से छान कर ऑयल को निकाल लेंगे। और ये जो ऑयल तैयार होगा, इस ऑयल को आप कुकिंग में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी केमिकल नहीं मिला है। अगर फेस के लिए इस्तेमाल करना है तो इसके लिए आगे हम इसमें कुछ ऐसी चीज़ मिलाएंगे जो इसके गुण को, इसकी बेनिफिट को कई गुना बढ़ा देगी। और ये बिल्कुल नेचुरल कलर आया है इसका, ऑरेंज का। इसका एरोमा इतना अच्छा होता है कि हमारे स्ट्रेस को भी कम करता है। जब जब आप इसे लगाएंगे तो आपको मन को शांति मिलेगी। अब इसमें मैं विटामिन ए के कैप्सूल मिलाने वाली हूँ। एक कैप्सूल मिला लें, ये बहुत आसानी से आपको मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और आप इसे रख दीजिए, ये ख़राब बिल्कुल नहीं होता है। इसे रात में सोने से पहले लगाएं, फेस को अच्छी तरह से क्लीन करके, और इसे सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए लगाना है। और ये बहुत ही अच्छा रहता है, बहुत हल्का होता है स्किन पे, आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपने ऑयल लगाया है। और कैसा लगा आपको ये मेरा वीडियो, प्लीज़ एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर से बता दें। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। Thank you, bye bye.